आज शनिवार का दिन है तो मैंने ये सोचा था कि परिवार समेत और ख़ास तौर से बच्चों को साथ लेकर जाऊंगा और आदिपुरुष फिल्म देखी जाएगी। बच्चों को भी थोड़ा रामायण के राम, महावीर, लक्ष्मण, सीता, इन सब के कैरेक्टर, इन सब के जो कथाएं हैं उनके बारे में फिल्म देख के पता चलेगा। ये हमारी प्लानिंग थी शनिवार के लिए। शनिवार को चूंकि दोपहर के बाद घर जाने की इजाज़त मिल जाती है ऑफिस से, तो इसी बात की तैयारी कर रखी थी। फिर अचानक से याद आया, मैंने देखा था कि, आ, यूपी के गोरखपुर से बीजेपी के सांसद हैं रवि किशन, खुद भी फिल्मी कलाकार हैं वो। तो एक उनकी वीडियो देखी थी कि कल वो भी लखनऊ में कहीं पर फिल्म देखने गए थे आदिपुरुष। सोचा उनसे बात कर लें कि भाई फिल्म कैसी लगी, थोड़ा सा आदमी रिव्यू के बारे में पूछ लेता है। उनको फ़ोन लगाया गया कि भाई आपको ये मूवी कैसी लगी, तो उनका जवाब सुनकर मेरे होश उड़ गए। उन्होंने कहा मैंने तो फिल्म देखी ही नहीं। मैंने पूछा ऐसा क्या हो गया कि आपने फिल्म क्यों नहीं देखी, आप तो सिनेमा हॉल गए थे और उसका प्रचार भी किया था आपने, सोशल मीडिया पे मैंने देखा है। तो बोले दस मिनट बाद ही हम वहाँ से निकल लिए सिनेमा हॉल से। मैंने पूछा ऐसा क्या हो गया, तो उन्होंने कहा बताऊंगा नहीं, लेकिन उनके मन की बात मैं समझ गया। वो बीजेपी के सांसद हैं, कुछ खुल के ना कहें, लेकिन सोशल मीडिया में और जो जिन लोगों से मैं बात कर रहा हूं, आदिपुरुष फिल्म की तो वाट लगती दिख रही है। ये बात अलग है कि इस फिल्म के डायलॉग को लेकर जो विवाद चल रहा है, उस डायलॉग को लिखने वाले भी मनोज मुंतशिर हैं, जो आजकल मनोज मुंतशिर शुक्ल कहलाते हैं। रहने वाले अमेठी के हैं, जहां से कभी राहुल गांधी सांसद होते थे, अब स्मृति ईरानी वहां से सांसद हैं, वहां से गौरीगंज के रहने वाले हैं। उनका नाता भी यूपी से है और मैं भी थोड़ा सा यूपी ओढ़ लेता हूं, बिछा लेता हूं। तो चलिए आज बात कर लेते हैं आदिपुरुष के डायलॉग को लेकर जो हंगामा बरपा हुआ है उस पर। नमस्कार, मैं हूं पंकज झा और आप देख रहे हैं मेरे साथ अंदर की बात। आज अंदर की बात में बात तो यही करेंगे ना कि भाई इस फिल्म के डायलॉग पे इतना बवाल क्यों मचा हुआ है। आपके पास जहन में बहुत सारी फिल्मों का डायलॉग होंगे जो आपको जुबानी याद होंगे, पर उसकी अच्छाई की वजह से ये इकलौती फिल्म होगी जिसके ऐसे ऐसे डायलॉग हैं जो आप याद करना नहीं चाहें, लेकिन खूब चल रहे हैं सोशल मीडिया में, वायरल हो रहे हैं। अब जैसे देखिए, हनुमान जी का बार बार जिक्र हो रहा है, बजरंगबली का, कि जब वो लंका पहुंचते हैं और सीता जी से मिलने के लिए, फिर उनको राक्षसों ने पकड़ लिया और फिर जब रावण के दरबार में उनको पेश किया जाता है, इंद्रजीत उनकी पूंछ में आग लगा देते हैं, तब इस फिल्म का एक डायलॉग है, तेल तेरे बाप का, कपड़ा तेरे बाप का और जलेगी भी तेरे बाप की। फिर से एक बार सुन लीजिए, तेल तेरे बाप का, कपड़ा तेरे बाप का और जलेगी भी तेरे बाप की। अब आप सोचिए, कि जिन बजरंग बली की कल्पना या जिनको आप मानते हैं, उन बजरंग बली, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, मतलब ज्ञान से भरे हुए हनुमान जी ऐसी बात कहेंगे, जलेगी तेरे बाप की। मतलब ये हमारी आस्था के साथ खिलवाड़ तो है, इस बात से बहुत सारे लोग मुतमईन होंगे। हालांकि मनोज मुंतशिर शुक्ल को लोग राष्ट्रवादी लेखक के तौर पर जानते हैं, गीतकार के तौर पर जानते हैं, उन्होंने कुछ अच्छे गीत भी लिखे हैं। और ये जो फिल्म बनी है आदिपुरुष, उससे पहले जो बाहुबली था जिसमें प्रभास काम किए थे, उसके डायलॉग भी उन्होंने ही लिखे थे। तो जैसे आजकल हो चला ना फिल्मी दुनिया में कि दो गुट बन गए हैं, एक जो राष्ट्रवादी कहलाते हैं और एक दूसरे गुट। तो मनोज मुंतशिर आजकल अपने को राष्ट्रवादी ग्रुप का बताते हैं और उसी तरीके की बातें रखते हैं, सोशल मीडिया में कहते भी हैं। हालांकि उनके मैंने कुछ इंटरव्यूज देखे इस डायलॉग को लेकर, तो वो कह रहे हैं कि जो लोग हमारे जो बड़े बुजुर्ग जब हम छोटे थे तब जो वो रामायण की कहानियां बताते थे, दादी हो दादा हो, वो वही सुनकर हमने सिंप्लीफाई करके ये डायलॉग लिखा है। या जो कथावाचक हैं वो इस तरह की बातें कहते हैं, वो भी इसी तरीके से कहानी सुनाते हैं रामचरितमानस की, रामायण की। पर कभी आपने रामभद्राचार्य, मुरारी बापू, किसी भी बड़े जाने पहचाने मर्यादित कथावाचक को ऐसे आपने कथा सुनाते हुए सुना और देखा है? मुझे नहीं लगता। ना आपने देखा सुना होगा, मैंने तो कम से कम नहीं सुना। हम सब के घर में रामायण की कहानियां हमारी माँ, पिताजी, दादा, दादी, नाना, नानी, काका, काकी सब लोग सुनाते हैं और हम सुनते रहे। कईयों को तो रामचरितमानस की एक एक चौपाई याद है, मुझे भी कुछ याद है, उस पर चर्चा बाद में करेंगे या अभी कर ही लेते हैं। अब सिर्फ बात डायलॉग की ही नहीं है, आप कह सकते हैं, पहले तो एक बात जान लीजिए कि फिल्म बनाने का मकसद क्या था। अगर फिल्म बनाने का मकसद ये है कि आर्टिस्टिक लिबर्टी की बात करें हम, तो फिर सिनेमा हॉल में एक कुर्सी बजरंग बली के लिए छोड़ देने की बात क्यों कर रहे हैं? आप खुद ही उस फिल्म को धर्म के पिच पे ले जा रहे हैं। आप सिनेमा हॉल में कुर्सी छोड़वा देते हैं कि यहाँ बजरंग बली की कुर्सी है, उनका आशीर्वाद हो, यहाँ बैठे हैं, उनकी फोटो लगा देते हैं, भगवा झंडा लगा दे रहे हैं। खुद आ, मैंने देखा मनोज मुंतशिर ने वो ट्वीट किया हुआ है। तो अगर आप धर्म के पिच पर बैटिंग करेंगे तो धर्म और उससे जुड़ी आस्था के साथ खिलवाड़ कैसे हो सकता है? जब सीता जी से मिलने हनुमान जी जाते हैं तो वो क्या कहते हैं?
वहां पर जो वो कि वो राम जी ने उनको भेजा है दूत बना के, ये सीता कैसे मानेंगी, इसके लिए जो वो दिया जा रहा है कि चूड़ामणि उतार तब दयु, तो वो चूड़ामणि को इस फिल्म में कंगन बना दिया गया, जबकि उसका यथार्थ अगर उसका मतलब समझे तो चूड़ा मतलब चोटी होता है, तो आप उससे बाल से जुड़े हुए कोई गहना के तौर पर आप उसे देख सकते हैं। खैर ये सब बातें छोड़ दीजिए, बात तो हम अगर सिर्फ डायलॉग पर ही करें, मैं इस पर भी नहीं जाऊंगा कि आपने हनुमान जी को कैसे प्रेजेंट किया है, भगवान राम को किस तरीके से प्रेजेंट किया है, उनके कॉस्ट्यूम कैसे हैं जो मेल नहीं खाते हैं सीता जी से। एक आपने रामानंद सागर की देखी थी जो रामायण, जिसके बारे में कभी सवाल नहीं उठे, आज भी उनके पात्र कहीं जाते हैं तो लोग उनको भगवान ही मान लेते हैं, लोगों ने अपने दिल में उनके लिए वो जगह बनाई है। यहाँ डायलॉग को लेकर के विवाद है और एक कहते हैं, मैं एक चैनल पर देख रहा था मनोज मुंतशिर शुक्ल को कि वो उसकी बात कह रहे थे कि सिंप्लीफाई करने के लिए, और इसमें कुमार विश्वास और एक और जो हैं उनकी वीडियो का जिक्र होने लगा है कि वो इस तरीके से बात कहे थे। अगर उन्होंने कहा भी तो आपने उसी को ज्यों का त्यों ही उतार दिया, वो बात रख दी, ये कौन सी बात हुई है? अगर आप धर्म के पिच पे ले जाकर अपनी बात कहना चाहते हैं और डायलॉग आपने लिखे हैं, तो अगर आप उसका बचाव करना चाहते हैं तो उसके पीछे मजबूत तर्क होना चाहिए, लेकिन मुझे लगता है वो तर्क नहीं है।
फिर आग भी लेकर के आए, फिर आग भी लगाई। अच्छा, घी किसका? रावण का। कपड़ा किसका? रावण का। आग किसकी? रावण की। जली किसकी? रावण की।
भगवान ने उन्हें भेजा लंका में कि जाओ जरा रावण को मेरा विजिटिंग कार्ड दे के आओ, तो वो गिरफ्तार हो गए जान पूछ के। अब उनकी पूंछ पे वो कपड़ा बांधा गया, कपड़ा किसका था? रावण का। मिट्टी का तेल डाला गया, मिट्टी का तेल किसका था? जली किसकी?
जिस हिंदुस्तान में भगवे रंग के बिकनी को लेकर इतनी भावनाएं आहत हो गई थी, वहां आपने हनुमान जी के मुंह से इस डायलॉग को फिल्म में दिखाया और बताया है, तो आप कहीं ना कहीं ये तो जानते होंगे कि आने वाले वक्त में इसके क्या रिपरकशन हो सकते हैं। आज ये बताया जा रहा है कि पहले ही दिन आदिपुरुष ने रिकॉर्ड तोड़ कमाई की है, 104 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। अगर फिल्म की कमाई की वजह से जानी जाती सक्सेसफुल, ये कोई ज़रूरी नहीं है। कई अच्छी फिल्में पिट जाती हैं, लोग कहते हैं कि अच्छी फिल्म बनी है, और कई बुरी फिल्में भी सुपरहिट हो जाती हैं, लेकिन लोग मानते हैं कि ये फिल्म देखने लायक नहीं थी, लेकिन हमने देख ली है। इस फिल्म के डायलॉग को लेकर मनोज मुंतशिर जो कह रहे हैं कि उनको व्यक्तिगत तौर पर टारगेट किया जा रहा है, कहने का मतलब यह है कि एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई ऐसे डायलॉग हैं अब एक डायलॉग का जिक्र करूंगा। लंका से लौटने के बाद राम ने हनुमान से पूछा क्या हुआ। अब इस फिल्म में राम को राघव नाम से बुलाया जा रहा है, तो वे बोले जो हमारी बहनों को हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे। हम लोग आम बोलचाल में बोलते हैं उसकी तो लंका लग गई। तो क्या फिल्मों में उन चरित्रों से और उन किरदारों से जिनको लेकर हमारे मन में आस्था है, जिनको हम पूजते हैं, मानते हैं, और उनको जैसे भगवान राम को मर्यादा पुरुषोत्तम कहते हैं, हनुमान जी के लिए हम कहते हैं, उनके लिए इस तरह के डायलॉग और फिर उस पर यह कहना कि हमने आम बोलचाल की भाषा को सिंप्लीफाई करने के लिए इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया है, आप इसे थेथरोलॉजी नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। दूसरी बड़ी बात यह है कि फिल्म सेंसर बोर्ड भी होता है। क्या फिल्म सेंसर बोर्ड ने इन डायलॉग के बारे में देखा और विचार नहीं किया? और अगर इसे पास किया है तो इसका उत्तरदायी कहीं न कहीं सेंसर बोर्ड भी होगा। सोशल मीडिया में एक तरीके से इस फिल्म को लेकर हाहाकार मचा हुआ है, लेकिन फैसला करना पड़ेगा कि क्या इन्हीं डायलॉग के साथ ये फिल्म चलती रहेगी। आप अपनी राय जरूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।